पर हमारी जगे लेगा कौन? वही जो टीवी पर बलाता है ना लोगों को वो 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 नहीं मुरे है नहीं? वो वो? वहाँ नहीं नहीं इसकी कॉमेडी का सवाल है यार बच्चों पर नहीं छोड़ सकते हैं जोनी लिवर ने कुछ ऐसा कर दिखाया है जिससे डेफिनेटली कपिल सर्मा शो की TRP कम होने वाली है क्योंकि जोनी लिवर कॉमेडी को लेकर कुछ ऐसा करने जा रहे हैं जो आज से पहले अभी तक नहीं हुआ है और ना ही किसी ने किया है और इस न्यूज से कुद कपिल सर्मा और कपिल सर्मा शो के मेकर्स को भी काफी गबराट हो रही है लेकिन ऐसा कपिल सर्मा शो के साथ पहली बार नहीं हो रहा है ऐसा लग रहा है कि कपिल सर्मा और उनके शो के पीछे बहुत सारे हाथ धोकर पड़े हैं कभी कोई कपिल सर्मा की बुराई करता नजर आता है तो कभी कपिल सर्मा किसी की बुराई करते नजर आते हैं और इन दोनों ही कारणों से कपिल सर्मा हमेशा सुर्क्यों में बने रहते हैं लेकिन इस बार जोनी लिवर ने कुछ ऐसा कर दिखाया है कुछ ऐसी स्टेटमेंट कही है कपेशर्मा के बारे में जिसकी वज़ाय से जोनी लीवर सुर्खियों में आ गए है दरसल बात ये है कि जोनी लीवर और सोरब शुकला का एक छोटा सा टीजर आया है होट स्टार पर जिसमें दोनों कॉमेडी के दिगज सल्मान खान और सारुक खान की कोपी करते नजर किया गया है मतलब कि कॉमेडी से रिलेटिड कुछ बड़ा आने वाला है होट स्टार पर और इसी के चलते ही स्पूफ में जोनी लीवर ने कपिल सर्मा के बारे में कुछ ऐसा कह दिया जो कि कपिल सर्मा को बिलकुल पसंद नहीं आने वाली है वैसे तो जोनी लीवर को तो देखते हैं अब ये किस टाइब का कॉमेडी शो बनने वाला है और किस तरीके की कॉमेडी होने वाली है ये तो शो की ट्रेलर के रिलीज के बाद ही पता चलेगा तो वाया सौरब सुकला और जोनी लिवर के इस शो को देखने के लिए मैं तो बहुत ज़्यादा है इस शो को लेकर हमें कमेंट वोक्स में जरूर बताइएगा और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना चैनल पर नहीं है तो चैनल को कर देना सब्सक्राइब मैं आप से मिलता हूं बहुत ज़्यादगली वीडियो में तब त जाहिंद